हाँ तो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका Study With Vishal Singh में। हम आपको प्रोवाइड करा रहे हैं Application की सीरीज जो कि यूपी बोर्ड, साथ ही एमपी बोर्ड, बिहार बोर्ड, साथ सभी स्टेट बोर्ड और पूरे ऑल स्टेट बोर्ड में ये क्वेश्चन हर साल पूछा जाता है, बहुत इंपॉर्टेंट है, तो इसको आप बिल्कुल मिस मत करिए और जैसा मैं बता रहा हूँ वैसा आप बिल्कुल इसको नोट कर लीजिए और आपको एग्जाम में पूरे मार्क्स लाने हैं। तो चलिए करते हैं स्टार्ट Application का पार्ट फोर्थ। एक चीज़ मैं आपको बता दूं, Application के तीन पार्ट अपलोड हो चुके हैं, उनको आप देख सकते हैं। ये Application का चौथा पार्ट है, कुल पांच पार्ट हैं। इस पांच पार्ट Application को पांचों अगर Application 10-10 मिनट की वीडियो है पांचों के, अगर आप इन पांचों को देख लेते हैं तो समझ लीजिए गारंटी है चार से पांच नंबर बोर्ड में फिक्स। जी हाँ भाई, पांच वीडियो आप ये रेशियो कर लो, आप आंकड़ा लगा लो, जोड़ लो कि पांच वीडियो तो दस मिनट के हैं, पचास मिनट में आप ख़त्म। मतलब एक घंटे अगर आप मन लगा के पढ़ दिए किसी भी दिन तो समझ लीजिए एक बार में ही आपको पूरा तरीका याद हो जाने वाला है। तरीका वही है, लिखने का मैटर वही है, ऊपर क्या लिखना है, नीचे क्या लिखना है, डेट तारीख सबका फॉर्मेट एक ही है, दस बीस परसेंट चीज़ें बदलती हैं क्वेश्चन के हिसाब से। तो आप अगर एक घंटे मन लगा के इन पांचों वीडियो को प्लेलिस्ट से देख लेते हो तो चार से पाँच नंबर आपके बिल्कुल कंफर्म हो जाएंगे। कितना आसान है एक घंटे में चार से पाँच नंबर मिल जाना, ठीक है ना। तो इसको आप बिल्कुल ध्यान रखना। चलो अब करते हैं स्टार्ट। हमारा ये चौथा टॉपिक है, तीन टॉपिक हम डाल चुके हैं। जो हमारा चौथा टॉपिक है Application to the principal of your school. आपके अपने प्रधानाचार्य को एक आवेदन पत्र लिखना है, requesting him to you give him to give you a character certificate. आप उनसे अनुरोध कर रहे हैं, आप उनसे प्रार्थना कर रहे हैं कि आपको कैरेक्टर सर्टिफिकेट दे दें। कैरेक्टर सर्टिफिकेट का मतलब क्या होता है? चरित्र प्रमाण पत्र। देखिए, जब आप स्कूल छोड़ते हो लास्ट में या फिर किसी दूसरे स्कूल में आप नाम लिखाना चाहते हो तो वहाँ से आपका चरित्र प्रमाण पत्र मंगाया जाता है कि आपका बर्ताव और आपका चरित्र स्कूल में कैसा था, मतलब आप अच्छे थे कि आप खराब थे। तो ये आपके प्रिंसिपल सर बना के आपको देते हैं जैसा आपका चरित्र होता है। ज़्यादातर सबका अच्छा ही बनाया जाता है, तो इसलिए आप लोग अपने चरित्र पर ध्यान दीजिएगा, क्योंकि अगर आप कहीं भी एडमिशन कराएंगे आफ्टर ट्वेल्थ आफ्टर टेंथ तो आपको वहाँ पे कैरेक्टर सर्टिफिकेट जमा करना पड़ेगा, इसलिए आप अपना चरित्र अच्छा बना के रखिएगा। चलिए तो करते हैं स्टार्ट। ये हमारा पार्ट फोर्थ है। एक चीज़ मैं आपको और बता दूं कि ये आप देख सकते हैं, मैं थोड़ा इसको जूम करना चाहूँगा।
ये अब आप देख सकते हैं कि 2011, 2012, 2017, 2018, 2019 और 2020 कितना हो गया, कनो गिनो, एक दो तीन चार पाँच छः बार बोर्ड में पूछा जा चुका है। मतलब पाँच पाँच छः छः बार वही क्वेश्चन आ रहे हैं, कॉपी हो रहे हैं। तो आप समझ सकते हो भाई Application के तो गिने चुने मैटर हैं, उसमें तो आप बढ़ा नहीं दोगे। तो आप इतना सरल है यार, तो इसको तो आप एकदम रट के जाओ, एकदम गोच के आओगे पुल में पुल। चलो तो आपको सबसे पहले सभी Application की तरह यहाँ पे लिखना है टू, उसके बाद आपको यहाँ पे लिखना है the principal, फिर आपको यहाँ पे लिखना है अपने कॉलेज का नाम, जैसे मैंने लिख दिया है डीएवी इंटर कॉलेज। उसके नीचे आपको लिखना है अपना एड्रेस, मीन्स अपने स्कूल का एड्रेस, नालायकों कानपुर या फिर जहाँ भाई जहाँ। तो उसके बाद आपको क्या करना है, सब्जेक्ट। सब्जेक्ट मतलब क्या हुआ सर? सब्जेक्ट मतलब विषय होता है, तुम लोग पढ़े नहीं हो। सब्जेक्ट मतलब होता है विषय। तो आप यहाँ पे लिख दोगे Application फॉर कैरेक्टर सर्टिफिकेट। किसके लिए sir? Application for character certificate. किसके लिए Application दे रहे हो प्रिंसिपल सर को? चरित्र प्रमाण पत्र के लिए। तो application for character certificate, black pen से सब्जेक्ट डालना, नहीं तो नंबर में दिक्कत हो जाएगी। हाँ, फिर क्या करना है सर? कुछ नहीं करना है, बैठे रहो, ऐसे नंबर नहीं मिलने वाले। एक दो घंटे तो मेहनत करनी पड़ेगी अगर ये नंबर फिक्स करना है। आप डालोगे यहाँ पे सर, सर के बाद आप डालोगे छोटा सा कोमा, छोटा सा छोटा सा छोटा सा, ये देखो छोटा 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 बेचारा मैंने इसको दाब दिया देखो, ठीक है। तो यहाँ पे आपका कॉमा होगा। उसके बाद आप क्या लिखोगे, respectfully I have to state that my father has been transferred to Kanpur. I have to state that, मैं यह क्लियर करना चाहता हूं या मैं यह बताना चाहता हूं, ठीक है, दैट कि my father मेरे पिताजी हैज बीन ट्रांसफर्ड, यहां से ट्रांसफर्ड हो चुके हैं। कहाँ ट्रांसफर हो चुके हैं? टू कानपुर। कहाँ के लिए ट्रांसफर हो चुके हैं? टू कानपुर। तो कि एक चीज आप नोटिस करिएगा कि यहाँ पे आपको अपने स्कूल का एड्रेस डालना है। जैसे मैंने कानपुर दोनों जगह लिख दिया है, तो आप ये नहीं कि एक ही एड्रेस दोनों जगह छाप दोगे। यहाँ पे आपको स्कूल का नाम एड्रेस लिखना है, क्यों? क्योंकि आपने ऊपर स्कूल का नाम लिखा है। फिर यहाँ पे आपको अगर आप कैरेक्टर सर्टिफिकेट पर Application लिख रहे हो तो जहाँ आपके पिता का ट्रांसफर होता है वहाँ वो आप चीज़ यहाँ पे लिखोगे। <clears throat> तो क्या लिखोगे? Respectfully I have to state that my father has been transfer to Kanpur. मैं यह क्लियर कर देना चाहता हूँ कि मेरे पिताजी का यहाँ से तबादला हो चुका है। कहाँ के लिए हो चुका है? कानपुर के लिए हो चुका है।
फिर as I have to join government college there, इस प्रकार मुझे वहाँ पे सरकारी कॉलेज ज्वाइन करना है, सरकारी कॉलेज में नाम लिखाना है, सरकारी कॉलेज में पढ़ना है। तो उसके बाद I need a character certificate, तो आई I mean mean, यहाँ पे आप कैरेक्टर सर्टिफिकेट लिखो, चाहे आप यहाँ पे सर्टिफिकेट लिखो, वो आगे चीज़ मेंशन कर दी जाएगी। तो I need a certificate, मैं एक सर्टिफिकेट चाहता हूँ, मैं एक प्रमाण पत्र चाहता हूँ regarding my character and conduct, जो मेरा कर्म रहा है, जैसा कर्म करोगे स्कूल में, ठीक है। अब तुम लोग जानते हो कि तुम लोग क्या क्या करते हो भाई। जो अच्छा बच्चा रहेगा उसके कैरेक्टर सर्टिफिकेट में अच्छा लिखा जाएगा, जो नालायकी करेगा उसके कैरेक्टर सर्टिफिकेट में नालायकी लिखी जाएगी। तो इसलिए अपना कैरेक्टर बहुत अच्छा बना के रखना, अपना कंडक्ट, अपना जो इफेक्ट है, अपना इंप्रेशन, अपना बात व्यवहार बेटर रखना, ठीक है। तो I need a certificate, मुझे एक सर्टिफिकेट की ज़रूरत है regarding my character and conduct, अपने चाल चलन के अनुसार, अपने चरित्र के अनुसार। फिर आपको क्या करना है, वो लाइन उस लाइन के बाद छोड़ देना है, वहाँ पर कुछ नहीं लिखना है। फिर आपको एक लाइन नीचे यहाँ पे आप देख लीजिए, जैसा कि मैंने ये लिखा है, I have to seek admission in class ninth, मुझे कक्षा नौवीं में अप्ली-, आ, मुझे कक्षा नौवीं में एडमिशन लेना है, मतलब मुझे कक्षा नौवीं में प्रवेश लेना है, मतलब मैं कक्षा नौवीं में पढ़ना चाहता हूँ। ये चीज़ आप यहाँ पे लिख रहे हो। 20 बार तुम लोग को हिंदी बताते हैं, तुम लोग को अब भी नहीं समझ में आता तो फिर क्या करोगे? हाँ पता है, आ रहा है तुम लोग को। चलो आगे देखो, आई there for, <clears throat> इस प्रकार, फिर आपको एक छोटा छोटू सा कॉमा लगाना है। देखो लगाया ना, जूम कर दें, रुको, ये देखो छोटू सा कॉमा लगाए थे ना, तुम लोग को बिना जूम किए नहीं दिखता, टेस्टिंग कराओ आपकी नालायक को। फिर आपको क्या करना है, I therefore request you to issue, इस प्रकार आपसे, I therefore request you to issue, इस प्रकार आपसे निवेदन है कि to issue me the character certificate at an early date, जल्द से जल्द मेरा चरित्र प्रमाण पत्र देने की कृपा करें महोदय। रट लो महोदय, नंबर मिल जाएंगे, हाँ नहीं तो समझ लो, नहीं तो सीख लो, प्रैक्टिस कर लो, वो तुम्हारे ऊपर है कि कैसे लिख के करके जाओगे। लिख के आना, बस ये चीज़ तुम दिमाग में रख लो। अगर वीडियो देख रहे हो तो पेपर में लिख के आना, पूरे नंबर लेके आना, अच्छा परसेंट बनाना, प्रैक्टिस कर लो, अभी बहुत टाइम बाकी है। चलो फिर लास्ट में क्या करना है, थोड़ा सा जगह छोड़ना है, ठीक है, जगह छोड़ दिए। उसके बाद आपको लिखना है थैंकिंग you. अब देख लो जितने एप्लीकेशन, ये पार्ट फोर्थ है, पार्ट फर्स्ट हो, चाहे पार्ट सेकंड हो, चाहे पार्ट थर्ड हो, सब में thanking you, your obediently, date का फॉर्मेट, क्लास का फॉर्मेट सब एक ही रहता है, फिर भी तुम लोग को नहीं रट रहा है, बार बार वही चीज़ आ रही है। तो यहाँ पे आपको लिखना है थैंकिंग you, मतलब धन्यवाद। फिर आपको यहाँ पे लिखना है डेट। डेट का फॉर्मेट मैंने बता दिया है कि डेट का फॉर्मेट यही यूज़ करना। मंथ में पहले मंथ जैसे जनवरी फरवरी, अब यही डेट ना कॉपी करके आ जाना, तो जो मंथ होगा या फिर आप बोर्ड में लिखोगे तो डेट मैटर करती नहीं, कुछ भी आप लिख सकते हो, ठीक है। और रियल में अगर आप Application दे रहे हो तो वहाँ पे आप वही डेट देना जिस दिन आप अपने सर को ये Application पकड़ा रहे हो, दे रहे हो। तो डेट लिखना है, किसमें लिखना है, अल्फ़ाबेट में। फिर उसके बाद आपको सन लिखना है और उसके सामने सीधा फ्रंट में, ठीक है, फ्रंट कैमरा तो बहुत जानते हो, उसके सीधा सामने आपको लिखना है your obediently, मतलब आपका आज्ञाकारी शिष्य। ओ हो हो, कितने आज्ञाकारी हो तुम ही लोग जानते हो। तो your obediently, उसके बाद क्या करना है आपको, उसके नीचे क्लास लिखनी है। नहीं, मैं यहाँ पे आप क्लास नहीं लिखोगे क्योंकि आपने यहाँ पे चीज़ मेंशन कर दी है, तो यहाँ पे आपको क्लास लिखना जरूरी नहीं है। तो चलिए मैं इसको छोटा छोटू कर देता हूँ, आप इसका ले लीजिए स्क्रीनशॉट। तो वीडियो फिर करेंगे समाप्त, लीजिए तो हो गया आपका स्क्रीनशॉट हो गया। तो फ्रेंड्स thank you, चलिए वीडियो करते हैं समाप्त, धन्यवाद।